पोलिन ने अपने रास्ते बंद कर दिये हैं पोलिन ने युक्रेन को हथियार नहीं देने का एलान किया है अब पोलिन से एक भी हथियार युक्रेन को नहीं मिलेगा पोलिन के रास्ते युक्रेन का सप्लाई चेन पूरी तरह से कट गया है पोलिन का अपना दरवाजा बंद करना युक्रेन के लिए बहुत बड़ा जटका है युक्रेन युद की शुरुआत से ही पोलिन युक्रेन की मदद कर रहा था पोलिन से उक्रेन को हथ़ियार मिल रहेग, विदेश से मिलने वाले हथ़ियार पोलिन के रास्ते ही, उक्रेन पहुंच रहेग, लेकिन अब पोलिन का कहना है, कि वो उक्रेन को हथ़ियार देनी के बदले, खोद को और मजबूत बनाएगा. पोलीन की प्रदाइन मंत्री ने कहा है, को उक्रेश को हत्यार देने की जगा अपने दिश में ज्यादा जदाने पर फोकस करेंगी में उक्रेश करेंगी ने का जवादागी ने की जब बिश्वादागी ने कियो मूँ मूर लिया है युक्रेम को सबसे पहले फाइटर जेट देने का एलान करने वाला पॉलिंग अब युक्रेम को हत्यार देने से क्यों मना कर रहा है दोस्त के दुश्मन बनने की पूरी कहानी बताएंगे लेकिन उससे पहले पोलिंड क्यों अपने लिए एक से बढ़कर एक हतरनाख हत्यार जुटाने में लगा है। इसे जान लेना ज़रूरी है। रूस से लेकर बिलारूस से बड़े खत्रे से पारपाने के लिए पोलिन अलग-अलग देशों से हथियार जुटा रहा है अमेरिका से धाई सो एबरिम डैंक्स का करार उसी तैयारी का हिस्सा माना जा रहा है पोलेंड ने अमेरिका से मिलने वाले अबरिम टैंक्स को रूस से लगी सीमा पर लगाने का पैसला किया है पोलेंड रूस की मुख्य भूमी से काफी दूर है इसके बावजूद पोलेंड की सीमा से सटे कलिनिन ग्राथ पर रूस का नियंत्रन कलीनिन ग्राथ से पोलेंड 232 किलोमेटर लंबी सीमा साज़ा करता है अब एबरेम टैंक्स को कलीनिन ग्राथ से लगे बॉडर पर तैनात करने वाला है पोलेंड की 418 किलोमेटर लंबी सीमा रूस के सहियोगी बेलारूस से भी लगती है पोलिन को आशंका है कि युद्ध की स्थिती में रूस बेलारूस के रास्ते भी पोलिन पर हमला कर सकता है। पोलिन और भी जंके साजो सामान खरीदा है। जिसके डिलिवरी के बाद खुद तक्षिं कोरिया के प्रदान मंत्री होंड़क सुने पोलिन का दोरा किया था। पोलिन पर भी पॉलैंट पॉलैंट नग्ड़ का थाओन थिप्ड़ साजोंग है। और बार्दोरिक लाव को पर भारे में, जो जो पोड़ माव दे कोड़ा रहा है यही ज़जा है कि पोलिण ने रूस्की सेना के आफ्टमान की सुरत में करारा जबाब देने के लिए पोलिण बिलारूस से लगी सीमा को और सुरक्षित करना श्रु कर दिया है सेनिको को सीमा पर तैनाप कर रहा है ये पोलिन की सेना का सबसे ताज़ा मूव्मिन्ट बटालियन की बटालियन जा रही है टैंक जा रहे हैं बफ्तर बन गाड़ियां जा रही है ये पोलिन की सेना का बेलारूस बॉर्डर की और पढ़ने का वीडियो है पश्चुमी मीडिया के मताबिक बेलारूस की और बढ़ते खत्रे को देखते हूँ पॉलिन ने बेलारूस से लगी सीमा पर सेना की तैनाती दो बढ़खा दी है दावा तो यहां तक है कि अगर युद्ध की नौबत आ गई तो नेटो के एक लाख सेनिक पॉलिन में लेंड कर जाएंगे पॉलिन के राष्ट्रपती ने दावा किया है कि एक लाख नेटो सेनिकों की इस मूव्मेंट के प्लान पर नेटो ने अपनी मोहर भी लगा दी है एक लाख नेटो सेनिकों का पोलेंड आना युद्ध के लिहाज से बहुत बड़ा संकेत, बहुत बिस्पोटक प्लान है क्योंकि इस प्लान के तहित नेटो की एक लाख सेना पोलेंड में दाखिल हो जाये नेटो के फाइटर जेट पोलेंड आईंग, नेटो के खातक टैंक पोलेंड पहुंचिंग, नेटो की बक्तरवन गाडियां पोलेंड आईंग, नेटो की स्पेशल पोर्स पोलेंड में हुग, पोलेंड की सबसे बड़ी टेंशन इस वक्त बिलारूस बना हुआ है, क्योंकि पोलेंड की बड़ोसी देश बिलारूस है। रूस की कई खतरनाख मिसाइले टैनात है। रूस के परमाणू बंभी अब बिलारूस में लग गए है। पोलेंड को डर है कि युक्रीन मदद इसे खार खायब होते हैं। आज नहीं तो कल उस पर भी हमला कर सकते हैं। पोलेंड में अभी करीब 10,000 नेटो सैनिक तैनात हैं। जिन में से अधिकांश अमेरिका की पोर्स है। इसके अलावा युद्ध होने पर एक लाख और नेटो सैनिक पोलेंड आ जाएंगे। इसके साथ ही साथ नेटो शिखर सम्मेलन पोलेंड में हथ्यारों के गोदाम बनाने का फैसला किया गया है। क्योंकि अमेरिका और ब्रिटन के बाद पोलेंड ही ऐसा देश था जो युक्रेंड का बड़ा मददगार था। पोलेंड पश्चमी देशों और युक्रेंड की बीप सबसे एहं कड़ी बना हुआ था। अमेरिका समेथ पश्चमी देशों से युक्रेंड को मिलने वाले मिलिटरी मदद का रास्ता भी पोलेंड से ही होकर जाता था। युक्रेन से पॉलिंड की 535 किलोमेटर लंबी सीमा लगती है पॉलिंड के जरिये नेटो के हत्यार धरले से युक्रेन पहुँच रहे थी वो हत्यार जाहे अमेरिका से युक्रेन आने हो या फिर ब्रिटेन से युक्रेन को हत्यारों के डिलिवरी मिलने वाली हो हत्यार पहले अमेरिका से पॉलेंड पहुँचता था। वैसे ही ब्रिटेन से भी पॉलेंड आता था। फिर पॉलेंड से सड़क के रास्ते युक्रेइन पहुचता है। लेकिन पॉलेंड के ताजे वैसले के बाद अब ये कड़ी चूट कई है। बिलरूस में लुच के लगे भर्मानों के गपराई पॉल्ण अरय कोटמע को मांगIे किसी कीमत परमानों अधियार चाहिए। यसकी ठाउट का अंदाजा इसी भाट से लग के पोलेंड मैं प्रझान मंत्री मांत्स जी नहिएकृटFषध जी वैके जाय रामे के लाहह बीजेमा, प्याहिए के लतारवं छेमेदी हैं, ज्सक बाहु र Industry मेरमे रिजाई हैं शवजावे लाओे हैं लामे लेड़ा के बाहे हैं लादी एकाश के रैदावे अज्चाव के चाली हैं . नए बस्टैन के बेदान मंत्री मेर्ण मोरा बेगी का कहना है कि बोलन नेटो के पर्मानु हतियार साझार कर और नप्रम्ममें शामिल होना चाहता है पॉलिंड के राश्रपती अंड्रेज जूडा ने पहले ही बयान दे दिया है कि उनके देश को अपनी जमीन पर अमेरिका के परमाणू बम को तैनाग करने में कोई दिक्कत नहीं है वो अमेरिका के परमाणू हत्यारों की मेजबानी करने के लिए बातचीत कर रहे हैं पॉलिंड के राश्रपती अंड्रेज जूडा बयान दे चुके हैं कि हमने अमेरिका के नेताओं के साथ इस बारे में बात की कि क्या अमेरिका इस तरह की संधावना पर विचार कर रहा है बुद्दा खुला है अब पॉलिंड के खुद के डर से बाहर निकल कर युक्रीन चलते हैं जिसकी परिशानी पॉलिंड के फैसले के बाद और बढ़ गई है फॉलिंड ने ही सबसे पहले युक्रीन को फाइटर जयेट देनी की घूशना की थी यही वो देश है जिसने जर्मनी से युक्रेन को लेपर टू बैटल टैंक देने की अपील की थी इसके अलावा जंग के बाद से पोलेंड अब तक युक्रेन के करीब 15 लाथ लोगों को पनाख दे चुका है युक्रेन जाने वाले अलग अलग वर्ड लीडर्स भी अक्सर पोलेंड होकर ही अपनी यात्रा करते रहे हैं लेकिन अब पोलेंड और युक्रेन की बीच खाई खुद गई है दोनों की बीच दूरियां बढ़ गई है यूक्रेन के प्रेजडेंट जेलिंस्की ने पहले इशारों ही इशारों में पॉलिंड पर कमेंट किया यूएन मेस जेलिंस्की ने बिना नाम लिये पॉलिंड पर तन्सकसा थी उन्होंने कहा कि कुछ देश, दुनिया के सामने युकरेन का साथ देने का दिखाबा करते हैं जेलन्सकी के बयान के बाद पॉलिंड ने युकरेन के आम सपलाई चें को ही काटने का फैसला ले लिया पॉलिंड से युक्रेन की बड़ी दूनियों के पीछे अनाज एक्सपोर्ट पर विवाद है। अनाज को लेकर ये विवाद तब शुरू हुआ जब रूस के साथ जंग की वजह से काला सागर के जरिये अनाज एक्सपोर्ट के रास्ते को बंद करना पड़ा था। इसके बाद युक्रेन का अनाज दुनिया के और देशों में न जाकर सिर्फ सेंट्रल यूरप के मुलकों में रह गया। इस वजह से यूरप के कई देशों के किसान परेशान हो गया। क्योंकि युक्रेइन से अनाज आने की वजह से उनके अपनी फसल की कीमत बेहत कम हो गाई। इसे देखते हुए यूरिपीन यूनियन ने बुलगारिया, हंगरी, पोलन, रुमानिया और स्लोवाकिया में अनाज के इंपोर्ट पर बैन लगा दिया। युक्रेइन ने वाल्ट ट्रेड और्गनाइजेशन में इन देशों की तरफ से लगाए गए बैन के खिलाब केस दर्च करवाया है। युक्रेइन ने पोलन्ड सहित बाकी दोनों देशों पर अंतर राश्रुय नियमों का उलंगन करने का अरोप लगाया है। जिससे पोलन्ड युक्रेइन से खपा है और अब युक्रेइन को हत्यार की सप्लाई रोकने का पैसला लिया है।